हलो गाईज वेलकम बेक टू माई चानल तो आज मैंने आप सभी के लिए मंगवाई है Q18 स्मार्ट वाच एमाजन से तो ये बहुत जादा अफॉर्डेबल प्राइस पे मिल जाती है और उसे साब से इसके अदब बहुत सही वीचर्स देखने को मिल जाता है तो आज के इस वी की वीडियो पर भी सपोर्ट किया करो तो बहुत अच्छा लगेगा मैं आपके लिए क्वालिटी कंटेंड लाने की कोशेश करता रहूंगा बस इतनी सी रिक्वेस्ट थी तो चली अब आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता और वीडियो को शुरू करता हूं तो सब आपको मैसेज करके रिव्यू देना होगा इस वाच को फाइव स्टार और इनको आप वाट्सअप पे उसकी स्क्रीन शॉट शेयर कर देना तो यह आपको 100 रुपीज का कैश बेक देंगे उसी के साथ यहां पर देखने को मिल जाएगी यह स्मार्ट वाच तो इसे एक बार निकाल के बता देता हूँ तो यहां पर थोड़ा डिफरेंट सा लोक है इसका और वीडियो में आगे डिसकस करते हैं इसके बारे में पर उससे पहले एक बार कुछ और कंटेंट्स भी चेक कर लिते हैं तो यहां पर देखने को मिल जाएगी इसकी केबल तो यहां पर आपक कोई भी प्रोड़क्स परचेस कर सकते हो यहां पर बहुत कम रेट में आपको प्रोड़क्स देखने को मिल जाते हैं उसी के साथ इनके वाट्सप नंबर इनके इंस्टाग्राम पेज का लिंक और यह सारी डेटेल्स भी आपको देखने को मिल जाएगी दिस्क्रिप्शन म तो यहां पर मैंने ओर्डर की थी अभी-भी W26 plus power smartwatch तो इन लोगों की सबसे अच्छी बात यह है कि इनके हर प्रोड़क्स के साथ minimum 50 से लेके 2000 रुपीज तक का cashback देखने को मिल जाता है तो यहां पर आप देख सकते हो में को 200 रुपीज का cashback देखने को मिल गया है उसी के साथ इसके साथ आपको 100 रुपीज का coupon भी देखने को मिल जाएगा तो आप next time जब भी purchase करोगे तो आपको 100 रुपीज off हो जाएंगे next product में उसी के साथ इस smartwatch का होने वाला है giveaway में participate करना बहुत easy है just मेरे channel को subscribe करो इनके instagram page को follow करो और बाकी सारी details आपको देखने को मिल जाए ना और कोई भी product order करना हो तो इनको WhatsApp पे DM कर सकते हो ओके सो सबसे मिल अगर बात करें build quality और first impression की तो first impression अच्छा लग रहा है इस smartwatch का उसका रीजर यह है कि यहाँ पर आपको अच्छा सा display देखने को मिल जाता है उसी साथ ऊपर की side में camera देखने को मिल जाएगा और इसके प बात करें overall quality की तो overall decent quality है पर यहाँ पर इसकी straps की quality मुझे अच्छी नहीं लगती है personally क्योंकि इसके जो straps से इस तरीके से ही रहते स्टेट नहीं होते तो आप समझ सकते हो ऐसे band होके रहते हैं तो यह चीज थोड़ी irritating हो सकती है बाकी सब को चाहिए straps को लेके थोड़ी सी दि इसकी battery को install कर सकते हो lithium-ion battery का support देखने को मिल जाएगा तो चली अब इस smartwatch को on करके check कर लेते हैं और नीचे होले button को 3 second तक press करना पड़ेगा इस smartwatch को on करने के लिए तो यहाँ पर इस type से इसका display देखने को मिल जाएगा और अगर बात की जाए bezel की तो यहाँ पर इस watch के सबसे विल अगर बात करें UI की तो उपर से नीचे की तरह swipe करने से कुछ नहीं होता नीचे से उपर की तरह swipe करने से भी कुछ नहीं होता राइट की तरह swipe करोगे तो application देखने को मिल जाएगे तो इस watch के अंदर बहुत सारे application का support देखने को मिलेगा तो चलिए एक एक करके discuss क पढ़ लेता हैं तो सबसे फिले से smart watch के अंदर option देखने को मिल जाएगा messages का और messages वगिरा आप आराम से पढ़ सकते हो उसी के साथ call locks का option है Bluetooth का option है और यहाँ पे एक और calling का option देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आपके पास दो option है या तो sim डाल के calling कर सकते हो या फिर phone स Bluetooth से connect करके भी calling कर सकते हो और क्योंकि यहाँ पर quality अच्छी देखने को मिल जाती है तो आप आराम से calling वगिरा को enjoy कर पाओगे उसी के साथ कुछ secret codes भी इसके अंदर use कर सकते हो जैसे कि जो phone के अंदर work करते है वही सारे secret code यहाँ पर भी work करते है तो secret codes होगिरा भी use कर सकते हो उसी के साथ यहाँ पर phone book का option देखने को मिल जाएगा जिसके अंदर आपके सारे context शो हो जाएंगे उसके बाद option calendar का उसी के साथ settings का option देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर basic सी setting देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर आप चाहो तो password भी लगा सकते हो उसी के साथ यहाँ option देखने को मिल जाएगा image viewer का और इसे हम आगे test करते हैं उसके बाद option देखने को मिल जाएगा user करके कुछ है तो यहाँ पर आप चाहो तो अपने सबसे mode वगेरा select कर सकते हो profiles का option है basically उसी की साथ file manager का option देखने को मिल जाएगा और watch की storage के अंदर यह सारी चीज़े देखने को मिल जाएगी और अगर चाहो तो memory card डालके भी access कर सकते हो उसके बाद option देखने को मिल जाएगा calculator का तो calculator को भी access कर सकते हो इस smart watch के अंदर उसके बाद है option alarms का तो alarms वगरा भी set कर सकते हो और उसके बाद option देखने को मिल जाएगा camera का तो यहाँ पे मैंने ये picture click किया है और इस smart watch के हिसाब से ठीक ठाक quality देखने को मिल जाती है और watches से पहली बाद में कोई इतना expectation भी नहीं रहता है तो यहाँ पे बिल्कुल average quality देखने को मिल जाएगी और उतने भी कुछ खास नहीं है पर उसके बाद चलिए कुछ और features चेक कर लिते हैं तो इसके बाद option देखने को मिल जाएगा audio का और इसके अंदर music वगरा सुन सकते हो और यहाँ पे sound recorder का भी option देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे एक बाद इसे test कर लेता है तो इस type से sound recorder को भी use कर सकते हो उसी के साथ pedometer का option देखने को मिल जाएगा इसके अंदर 80-90% तक accuracy देखने को मिल जाती है उसी के साथ यहाँ पे आपको option देखने को मिल जाएगा sleep monitor का जो की work नहीं करता है और उसके बाद option sedimentary reminder का तो यह watch आपको remind करती रहेगी उसी के साथ यहाँ पे वो features का option देखने को मिल गए है जिसका I think आपको कब से wait होगा तो इसके अंदर application दे रख है facebook का whatsapp का और twitter का browser का और यह तो basically इसके जो application है उसका barcode है तो यह चारो application को लेके आप सभी लोग बहुत सदा excited होंगे और मैं खुद भी personally excited हूँ तो चलिए एक बाद test कर लेता है सबसे फ़ले whatsapp को open करके check करते हैं कि चलता है यहाँ पे नहीं चलता है तो यहाँ पे फिलाल के लिए waiting लिखा आ रहा है तो कर लेंगे wait उसमें क्या है यहाँ पे wait कुछ जादा ही हो रहा है तो guys literally इस watch को लेके मैं कब से बैठा हूँ और इनकी waiting खतम नहीं हो रही day two okay so waiting मैंने बहुत सदा कर लिए है इस सदा मैं नहीं करूँगा तो उसके बाद option देखने को मिल जाएगा facebook का whatsapp तो waiting में निकल गया अब एक बाद facebook चेक कर लेता है कि facebook में क्या होता है मेरे को नहीं लगता है कि whatsapp facebook चलेगा इसके अंदर तो चली एक बाद browser को test कर लेता है ओके so whatsapp, facebook, browser और twitter इनकी waiting कभी भी खतम नहीं होती है I think ये original smart watch नहीं है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि इस series में जो watch आती है जैसे कि DZ09 हो गई, A1 हो गई, Q8 हो गई ये सारी watches के अंदर क्या होता है कि इनके भी duplicate बन जाता है तो मेरे साब से मैंने गलती से वोई order कर दिया है और उस वज़े से यहाँ पर ये तीनों application नहीं चल रहे है पर original जो watches होती है जैसे कि original Q8 हो गई या फिर original DZ09 उसके अंदर ये features 100% work करते हैं मैंने बहुत सारे videos में देखा है और literally browser, whatsapp वगईरा ये सारे features work करते है तो फिलाल के लिए ये watch भी fail हो गई as usual कोई बात नहीं एक बार के लिए आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा और अगर आपको फिर भी पसंदारी हो तो बाइन लिंक दे दूँँगा description में परचेश सरूर से कर सकते हो पर मेरे साब से तो उतनी worth it नहीं है पर price range कम है तो जादा कोछ चिकायत में नहीं कर पाऊंगा पर बहुत जल्दी मैं AliExpress या फिर कोई international website से आपके लिए original DZ09 जरूर सा order करूँगा और उसका review दूँगा चैनल पर पहली बार आये हो तो subscribe करके रखना ताकि आपको इस टाइब का content मिलता रहे उमीद है आज का वीडियो पसंद आये होगा बहुत जल्दी आपके लिए original smartwatch का review लाने की कोशिश करूँगा तो stay tuned और मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई